कि इस्टोरिका के आपको इस्तिमाल करने के लिए आपको सबसे पहले जाना पड़ेगा गूगल पेस्टोर में सर्च करें हिस्टोरिका sika online classes आपको यहां पर aşडाए पड़ेगाम हिस्टोरिका online classes को क्लिक करें इस आपको डाउनलोड करके इंसलु करना तो इसके बाद आपको इस आपको open करना है open करते हैं आपको यहां पर आपको login करने के लिए बुलेगा जिसमें आपको email या फिर अपना username डालना है और साथ-साथ पर पासवर्ड अगर नहीं तो sign up करिए कि अगर आप नहीं हो जाने sign up में आप अपना email address जो भी है आपका डाली जिसे मैंने example के तोर पर यहां पर अवनीश पाचपेड़ रेट अप जीमेल डाट कॉम डाला अपना पूरा नाम डाली है आप यहां पर साथ-साथ में आपना number जो आप register करना चाहते हैं अपना number वो number यहां पर अपना फिलप करिए और उसके बाद एक अपना password बना लिजिए ना ऐसा password जो भूलेगा नहीं उस password को यहां पर पहले उपर टाइप करें और सेम पासवर्ड आपको नीचे भी टाइप करना रहे ध्यान रखें दोनों password आपका similar होने चाहिए जो उपर नीचे आप टाइप कर रहे हैं और क्लिक करें समेट पर अब आपको यहां पर आपका यह interface दिखाई पड़ रहा है उपर जो slide हो रहे हैं वह आपका courses जो आपका चल रहे हैं या आपका new upcoming courses है किसी पर भी क्लिक करके आप उस course की पूरी particular details ले सकते हो right साथ साथ में नीचे जो scroll कर रहा है आपका वो classes जो है न कि कौन सी class कितने time पर आने वाली like जैसे आपका यह देख रहे हैं कि upcoming class आपका 2 October को साड़े 6 बजे नीचे आपको यहां पर अलग-अलग आइकन है live classes के लिए by test के लिए mock test daily quiz my feed current affairs job alert mark test में आप जाके कोई भी mock test दे सकते हो जिस particular exam के लिए चाहिए आप आपको यहां पर उस particular exam के लिए mock test दे सकते हो यह अगर आप purchase नहीं किये होते तो lock होते हैं आपके लिए पता है आपको Air Force का mock test free है daily quiz आप दे सकते हो daily quiz के अलावा आपको यहां पर current affairs भी मिलता है और current affairs की खास बात ही है कि आप इसको अलग-अलग date का current affairs अलग-अलग languages में ए Hindi, English जिसमें आप चाहें उस particular date का current affairs आप यहां पर access कर सकते हैं इसके अलवा आपको job alerts, doubt पूछने की सुविधा यह भी यहां मिलती है किसी भी course पर click करेंगे पूरी उसमें आपको detail मिल जाए कितनी classes है, doubt class है कि नहीं, study notes, date क्या start होने की है, validity कितने दिन की है, क्या-क्या included है timing उसकी क्या है, आप buy now उपर click करेंगे और आपको सीधा यहां से payment gateway का option मिल जाएगा, buy now उपर click करते हैं आप payment gateway की तरफ बढ़ जाएंगे, roger pay, razor pay के अलावा आप यहां पर google pay, phone pay, या फिर किसी भी तरीके as debit card, credit card, nick, bank, king, किसी माध्यम से आप payment कर सकते हैं, right, तो आगर तो उसी में आपका demo class पर click करोगे, आपको shadow भी मिल जाएगा, आप यहां पर demo class भी ले सकते हो, आपको demo class जब लेते तो इस interface में आपको साथ साथ में PDF मिल जाती है, जो भी class आपका पढ़ाने वाली होती, वो आपका यहां पर जैसे नीचे ना, यह PDF फाइल आपको मिल जात आप इसकी video quality को भी आप set कर सकते हो, साथ साथ में इसको आप portrait और landscape दोनों mode में देख सकते हो, speed को कम जादा करने के लिए यहां पर आपको normal अगर रखना है तो 1, अगर slow करना तो आप 0.5, 0.25, 0.75 करिए, अगर speed आपको किसी video की बढ़ानी जल्दी जल्दी देखना तो कर सकते हो, ज्यादा बेतर pixel के लिए high pixels रखे, otherwise इसको low pixels पर देख सकते हैं, तो यह आपका आप का यहां पर total elaboration है, किसी भी आपका समस्या के लिए whatsapp कर सकते है, 8765011666 पर, write screens, thank you so much, thank you.